नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम bioaman है और स्वागत करता हूं आप सभी का bioaman Point में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे What Is Biology, jeev vigyan kya hai, है ना। तो अक्सर मैं आप लोगों को इंटरटेन करने के लिए, आप लोगों को खुश करने के लिए हमेशा आपको शायरी सुनाता रहता हूँ ना। आज एक बहुत शानदार सी शायरी लेके आया हूँ मैं कि सिकंदर के ऊपर ये शायरी लिखी गई थी कि याद रख सिकंदर के हौसले भी आली थे, जब गया था दुनिया से तो दोनों हाथ खाली थे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम bioaman है और स्वागत करता हूं आप सभी का bioaman Point पर। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं What Is Biology. आखिरकार आप जो पढ़ने जा रहे हो उसका मतलब तो आपको पता होना चाहिए ना, उसका मतलब तो आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। बताओ, पता होना चाहिए कि नहीं? हाँ या ना? हाँ या ना? एक बार, एक बात मेरे को बताओ, ध्यान से बताओ। बायोलॉजी हिंदी में बोलते हैं जीव विज्ञान, ठीक है, जीव विज्ञान। जो बायोलॉजी है बिल्कुल सिंपल सी चीजें, बायोलॉजी ग्रीक वर्ड के दो शब्दों से मिलकर के बना है। पहला है बायोस, दूसरा है लॉगस, ठीक है। बायोस का मतलब होता है लाइफ, ठीक है, और लॉगस का मतलब होता है टू स्टडी, ठीक है। लाइफ की स्टडी, जीवन का अध्ययन ही जीव विज्ञान कहलाता है। किसका अध्ययन? जीवन का अध्ययन, या फिर हम कह सकते हैं इसमें कि जीवधारियों का अध्ययन, जीवधारियों का अध्ययन ही आपका क्या कहलाता है? जीव विज्ञान, ठीक है। तो बात आती है यार, बहुत पुरानी बात है, ए, कब की है ये बात? है 1800, ठीक है, 1802 की बात है। कब की? 1802 की बात है। एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था लैमार्क। क्या नाम था? बोलो मेरे साथ, मेरे साथ बोलो। देखो मैं जो भी बोलता हूं ना उसको मेरे साथ आपको बोलना है। क्या नाम था? लैमार्क, ठीक है, हिंदी में लैमार्क। लैमार्क नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताया कि जो बायोलॉजी है वो ग्रीक वर्ड के दो शब्दों से मिलकर के बनी है। फर्स्ट बायोस, दूसरा है लॉगोस। बायोस का मतलब होता है लाइफ, ठीक है, लाइफ के बारे में, जीवन के बारे में अध्ययन करना, वही है जीव विज्ञान, ठीक है। किसी जीवधारी है, जीवधारी कैसा है? सजीव है, ठीक है, लिविंग है, लिविंग थिंग्स के बारे में, लिविंग्स के बारे में अध्ययन करना, सजीवों के बारे में अध्ययन करना ही बायोलॉजी है, जीव विज्ञान है। बताइए, यानी कि जीव विज्ञान के अंदर किसका अध्ययन किया जाता है? लाइफ का, जीवन का, जीवधारियों का, है ना। ये होता है जीव विज्ञान। यहाँ पे मुझे लगता है मच्छर काट लिया है तो बार बार मेरे को ईचिंग टाइप से हो रहा है। मच्छर क्या काट लिया? मुझे लगता है कोई दूसरा कीट पतंग है काट लिया है, कीट है ना। <laughs> तो हम बोल सकते हैं कि जो है biology is the scientific study of life, ठीक है। तो बायोलॉजी में क्या होता है? Study of living organism. Biology में किसकी स्टडी किया जाता है? बायोलॉजी में स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है। अब अगर देखा जाए, बताइए फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है? फादर है ना, इसके पिता कौन है, इसके बाप कौन है? सबका बाप होता है ना, सबका बाप होता है, है ना। बताओ किसी, अरे बाप तो होगा ही ना, फादर तो होगा ही ना। तो बायोलॉजी के फादर कौन है? वो हैं एरिस्टोटल। आपने अरस्तु का नाम सुना है ना? किसका? अरस्तु। ये बहुत बड़े ग्रीक फिलोसफर थे, है ना। ये तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व, तीन सौ ईसा पूर्व के जो है ये वो इनका, इनका जन्म हुआ था। और उस समय सोचो ये कितना तगड़ा सोचते थे, इनकी थिंकिंग, इनका थॉट प्रोसेस क्या था कि इनको फादर ऑफ बायोलॉजी बोला गया, जीव विज्ञान का पिता बोला गया, है ना। इनको फादर ऑफ बायोलॉजी के साथ फादर ऑफ जूलॉजी भी बोला जाता है। किसको? एरिस्टोटल को, अरस्तु को। सोचो कितनी बड़ी हस्ती थी। अच्छा, आज के समय में मॉडर्न अरस्तु आपके आसपास भी हो सकते हैं, है ना। बहुत से ऐसे लोग हैं, उनको ढूंढो, पता करो, उनसे मिलो, उनसे सीखो, है ना। तो फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है? तो वो है आपके एरिस्टोटल। टोटल क्या है? तो वो है आपके एरिस्टोटल, एरिस्टोटल, ठीक है। एरिस्टोटल को फादर ऑफ जूलॉजी भी बोला जाता है, ठीक है। अब देखा जाए बायोलॉजी को मेनली जो है दो भागों में बांट दिया गया, तीन भागों में बांट दिया गया है, ठीक है। डिवाइड कर दिया गया है तीन पार्ट में, ठीक है। फर्स्ट बॉटनी, जूलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी। कम से कम इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इन सभी के आपको फादर तो पता होने चाहिए कि आखिरकार इनके फादर कौन है। बॉटनी में क्या होता है? Study of plants. बॉटनी के अंदर क्या किया जाता है? Study of plants. जूलॉजी के अंदर स्टडी ऑफ एनिमल्स। माइक्रोबायोलॉजी के अंदर स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, अगर बात की जाए बताइए फादर ऑफ बॉटनी कौन है? ठीक है, यानी कि बॉटनी को हिंदी में बोलते हैं बॉटनी वनस्पति विज्ञान, है ना, इसको बोलेंगे वनस्प, इसको बोलेंगे जीव विज्ञान, इसको बोलेंगे वनस्पति विज्ञान। क्या बोलेंगे? वनस्पति विज्ञान। इसको क्या बोलेंगे? जूलॉजी को जंतु विज्ञान। मेरे साथ याद करना। फादर ऑफ जूलॉजी कौन है? तो वो है आपके एरिस्टोटल। ठीक है, और फादर ऑफ बॉटनी कौन है? तो वो है थियोफ्रेस्टस। कौन है? तो वो है आपके थियोफ्रेस्टस, फ्रेस्टस, फ्रेस्टस। ठीक है, थियोफ्रेस्टस, ये थियोफ्रेस्ट, थियोफ्रेस्टस ये सही है इसका, है ना, थियोफ्रेस्टस। ठीक है, तो आपका देखा जाए फादर ऑफ बॉटनी कौन है? वो है थियोफ्रेस्टस। हिंदी में भी वही होगा, ठीक है, हिंदी में भी लिखना चाहो तो लिख लो, थियोफ्रेस्टस। ठीक है, अरस्तु। और फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कौन है? वो है एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक। ठीक है, तो एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक क्या है? वो फादर ऑफ जो है माइक्रोबायोलॉजी है। ठीक है, अगर आपसे बात किया जाए, बताइए, जैसे क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है कि यार देखो दिमाग से उतर रहा है, क्या नाम था, फादर ऑफ इंडियन बॉटनी कौन है? ठीक है, मतलब भारत के वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो भारत के जो वनस्पति विज्ञान के जनक हैं वो थे डॉक्टर विलियम रॉक्सबर्ग। ठीक है, अगर फादर ऑफ इंडियन पूछा जाए, इंडियन बॉटनी, तो वो हैं डॉक्टर विलियम, विलियम रॉक्सबर्ग।
ठीक है, कौन से? Father of William Roxburgh, B O R G H भी है लास्ट में, है ना। तो ये था आपका कुछ सामान्य सी बातें जीव विज्ञान के बारे में, जो सबको यानी कि प्रत्येक बायोलॉजी पढ़ने वाले बच्चे को पता होना चाहिए, है ना। और देखो, पढ़ाई के साथ साथ, पढ़ाई का मतलब क्या होता है, ताकि आप सोचना सीख जाएं, आप समझना सीख जाएं, ठीक है। इसलिए आपको पढ़ाया जाता है, इसलिए नहीं पढ़ाया जाता है कि बस इतना ही पढ़ना है, नहीं, पढ़ाया इसलिए जाता है ताकि आप अपने से पढ़ना सीख जाएं, अपने से समझना सीख जाएं, अपने से सोचना सीख जाएं, सही और गलत में पहचान करना सीख जाएं, ठीक है, याद रखना, ठीक है। कभी-कभी देखो, मैं कई सालों से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, करीब मेरा ये जो है पांचवा साल है, पाँच सालों से लगातार मैं पढ़ा रहा हूँ। तो कभी-कभी क्या होता है, बच्चे कमेंट करते रहते हैं कि जो है भैया मैं बहुत मतलब पढ़ता हूँ, उदास हो जाता हूँ, ये है वो। तो याद रखना भैया कि अगर आपके ज़िंदगी में उदासी आ रही, थोड़ा सा कुछ परेशानियाँ आ रही हैं ना, थोड़ा सा कुछ चैलेंजेस आपके जीवन में आ रहे हैं ना, तो याद रखना आप कुछ कर रहे हो तभी चैलेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। तो वो जायज़ परेशानियां हैं, है ना, उन पर परेशान होने की जरूरत नहीं है। वो आ रही हैं तो खुश हो जाओ कि मेरे पास चैलेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। जिसके पास चैलेंजेस आते हैं वही जीवन में आगे निकलते हैं, क्योंकि उन चैलेंजेस से वो क्या करते हैं, लड़ाई करते हैं। लड़ाई मतलब कठोर वर्ड है, लेकिन चैलेंजेस के बारे में बता रहा हूँ मैं, है ना। उससे वो भिड़ते हैं, फिर उससे वो आगे निकल जाते हैं, ठीक है। इसलिए जीवन में हमेशा खुश रहो। देखो, जीवन का एक मेन उद्देश्य बना लो, ठीक है, धर्म इसको मान लो कि हमेशा प्यार से रहो। कैसे रहो? प्यार से। जैसे कबीर दास ने अपने एक जो है दोहे में बोला था कि पोथी पढ़े से जग, पोथी पढ़े ना जग हुआ, हुआ न पंडित कोय, ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए, है ना। पोथी पढ़ने से तो जग हुआ है, है ना, होगा नो डाउट, लेकिन उसके साथ आपको ढाई अक्षर जो प्रेम के हैं ना, प्रेम आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको प्रेम नहीं आता है, प्रेम करना नहीं आप सीखे हैं, सही से लोगों से बात नहीं करते, तमीज़ से बात नहीं करते हैं, तो कोई मतलब नहीं आपके पढ़ाई का, ठीक है। कितनी भी डिग्रियां आपके पास है, कोई मतलब नहीं है। सबसे पहले इसको इम्प्लीमेंट करो, इसको फॉलो करो आप सभी लोग। मैं भी प्रयास करता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं नहीं करता, मैं भी करता हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। मैं जो चीज़ें आपको बताता हूँ ना, पहले मैं वो करता हूँ, पहले उसका एक्सपीरियंस करता हूँ, फिर जाके मैं आपको बताता हूँ, ऐसे नहीं आके बता देता, है ना।
तो इसलिए जीवन के जो लक्ष्य हैं उनको पाने के लिए आपको रणनीति बनानी होगी, है ना। लेकिन जीवन में याद रखना, जो अरस्तु थे ना, अरस्तु, अरस्तु भी बोल के गए हैं कि ईर्ष्या, दोष, द्वेष, ला, जो है लोभ, लालच, ठीक है, किसी का बुरा मत करो, झूठ मत बोलो, चोरी मत करो, ये सब चीजें मत करो। अगर नहीं करोगे तो तुम खुश रहोगे, सच में खुश रहोगे। अगर ये सारी चीजें तुम करोगे तो दुखी रहोगे, पक्का हंड्रेड परसेंट की गारंटी है, तुम दुखी रहोगे। अगर इनको छोड़ दोगे तो सच में तुम खुश रहोगे, सच में खुश रहोगे तुम। इसलिए अगर तुम्हें सच में खुश रहना है ना, रियल में खुश रहना है, फेक खुश नहीं रहना, रियल में खुश रहना है, तो प्रेम सीखना होगा, करना होगा सभी से, ठीक है। किसी का बुरा नहीं सोचना होगा, क्योंकि जब आप बुरा किसी का सोचते हो, किसी के बारे में आप गलत सोचते हो, तो आप अपना गलत तुरंत शुरू कर देते हो। क्योंकि जब आप सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोच रहे हो, बुरा सोच रहे हो ना, अपने दिमाग में सोच रहे हो ना, तो बुरा किसके साथ होगा, किसके साथ होगा बताओ। सिंपल सा क्वेश्चन है। आप बुरा सोच रहे हो, ठीक है, अपने दिमाग में, तो बुरा किसके साथ होगा बताओ। अगर मैं आपसे पूछूं बुरा किसके साथ होगा, आपके साथ ही होगा ना। आप जैसा सोचेंगे आप वैसा ही बन जाएंगे। आप किसी के बारे में अच्छा सोच रहे हैं तो आप अच्छे हैं, इसलिए अच्छा सोच रहे हैं। किसी के बारे में यदि आप बुरा सोच रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप भैया बुरे हैं, बहुत बुरे हैं, तभी तो आप किसी दूसरे के बारे में बुरा सोच रहे हैं। क्योंकि हर व्यक्ति के अंदर अच्छाई भी होती है और बुराई भी होती है, ठीक है। अब फर्क ये पड़ता है कि आपको उस व्यक्ति के अंदर क्या दिख रही है, अच्छाई या फिर बुराई। आपको मेरे अंदर क्या दिख रही है, अच्छाई या फिर बुराई। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। बाकी आप सभी लोग प्यारे बच्चे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं। ये तो बस अभी स्टार्टिंग फेज है, आगे अच्छे से पढ़ते जाइए, बहुत कुछ सिखाऊंगा आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best. धन्यवाद।